पंच परमेश्वर कहानी का सारांश लिखें। पंच परमेश्वर शीर्षक कहानी का सारांश इस प्रकार है। जुम्मन शेख और अलगू चौधरी बहुत गहरे मित्र थे। जुम्मन की खाला ने अपनी जायदाद जुम्मन के नाम कर दी थी। रजिस्ट्री होने के बाद जुम्मन और उसकी बीवी करीमन खाला को परेशान करने लगे। खाला ने जुम्मन की शिकायत कर दी। मामला पंचायत में गया। अलगू चौधरी को सरपंच बनाया गया। अलगू चौधरी ने फैसला सुनाया, खाला जान को माहवार खर्च दिया जाए, नहीं तो रजिस्ट्री रद्द समझी जाए। जुम्मन को यह फैसला खटकने लगा। वह बदला लेने की ताक में था। अचानक उसे इसका अवसर भी प्राप्त हुआ। समझू साहू ने अलगू चौधरी से एक महीने बाद दाम देने का वादा करके बैल खरीदा। बैल समझू की लापरवाही के कारण मर गया। समझू ने अलगू चौधरी को बैल के दाम नहीं दिए। मामला पंचायत में गया। जुम्मन को सरपंच बनाया गया, जिसने अपनी जिम्मेदारी अच्छी प्रकार निभाई। जुम्मन ने फैसला सुनाया था कि यह उचित है कि समझू साहू ने के पूरे दाम दें। जिस समय उसने बैल लिया था, बैल को कोई बीमारी नहीं थी। उसकी मृत्यु ज़्यादा बोझ लादने और चारे पानी के कुप्रबंध के कारण हुई। अलगू चौधरी ने पंच परमेश्वर की जय जयकार की। जुम्मन अलगू के पास आए और उनके गले से लिपट गए। इस प्रकार प्रेमचंद ने पंच परमेश्वर, पंच में परमेश्वर का वास सचमुच में प्रमाणित कर दिया था। प्रश्न है, पंच परमेश्वर का क्या अर्थ है? पंच परमेश्वर पंचायती राज में न्याय दिलाने का एक साधन था, जिसमें पांच पंच मिलकर किसी भी समस्या का समाधान किया करते थे। जब वो पद पर बैठते थे तो जिनके अंदर न्याय की देवी बैठा करती थी, वह पंच परमेश्वर के रूप में जाने जाते थे। पंच का समष्टि मूलक अर्थ पांच परमेश्वर से भी सिद्ध होता है। समूची सृष्टि में ईश्वर को ही सर्वोच्च माना गया है। इस मंडली को पंच परमेश्वर की संज्ञा देने का तात्पर्य ही पंच शब्द की महत्ता और उसमें निहित गुरुता यानी श्रेष्ठता को सामने लाना है। जुम्मन ने खाला को क्यों रोटी कपड़ा देना स्वीकार किया? उत्तर है, जुम्मन ने खाला को रोटी कपड़ा देना इसलिए कबूल किया था क्योंकि खाला ने जुम्मन के नाम अपनी जायदाद की रजिस्ट्री कर दी थी। प्रश्न है, जायदाद की रजिस्ट्री होते ही जुम्मन का व्यवहार बदल गया, इससे जुम्मन के स्वभाव की क्या विशेषता प्रकट होती है? उत्तर है, जायदाद की रजिस्ट्री के बाद जुम्मन ने खाला की परवाह करना छोड़ दिया, इससे उसके स्वार्थ और धूर्तता का पता चलता है। प्रश्न, मैं अलग खाना पका लूँगी, खाला ने ऐसा क्यों कहा? उत्तर है, खाला ने समय पर खाना न मिलने पर परेशान होकर ऐसा कहा था। पंच में परमेश्वर का वास होता है, ऐसा लेखक ने क्यों कहा? उत्तर, क्योंकि पंच में परमेश्वर का वास होता है। जब जुम्मन ने खाला को खाला को पंच में बुलाया और अलगू ने पंच बनकर उसका सही समाधान किया तो जुम्मन को लगा कि इसने जानबूझकर ऐसा किया। इसलिए जब बैल के मामले में जुम्मन को पंच बनाया गया और उसने अलगू के पक्ष में फैसला दिया तो उसे लगा कि वास्तव में पंच में परमेश्वर का वास होता है, इस पर किसी मनुष्य विशेष का नियंत्रण नहीं होता है।